मैं प्रशांत त्रिपाठी स्वागत करता हूं आपका LEARNING LEGENDS यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे परमवीर चक्र के बारे में। जैसा कि हम सभी जानते हैं, परमवीर चक्र भारत का सर्वोच्च सैनिक सम्मान है, जो कि हमारे तीनों सेनाओं के सैनिकों और ऑफिसर्स को दिया जाता है युद्ध में दुश्मन के सामने सर्वोच्च प्रदर्शन करने के लिए। ये पोस्टह्यूमसली और इन लिविंग भी दिया जाता है। So we let's discuss about it. So Paramvir Chakra left side में पहना जाता है, ये एक वॉयलेट रिबन से पहना जाता है। ये कांसे का बना हुआ होता है, ब्रॉन्ज का, और इसके फ्रंट साइड में चार तरफ इंद्र का वज्र और बीच में भारत का राजचिन्ह होता है, और बैक साइड में हिंदी और इंग्लिश में लिखा होता है Paramvir Chakra. So let's move further. So यहाँ पे हम बात करेंगे परमवीर चक्र के बारे में। सो परमवीर चक्र 26 जनवरी 1950, जो कि भारत का पहला रिपब्लिक डे था, उस दिन इंस्टीट्यूशनलाइज्ड किया गया था, मतलब उस दिन स्थापित किया गया था, और ये रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट में आया था 15 अगस्त 1947। So what we mean about retrospective effect, यहाँ पे रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट का मतलब है कि 15 अगस्त 1947 के बाद से जिसने भी वो ऐसा प्रदर्शन किया परमवीर चक्र पाने के लायक, उन सभी को दिया जाएगा। सो, अब परमवीर चक्र, तो परमवीर चक्र ये एक संस्कृत का वर्ड है और संस्कृत में इसका वर्ड होता है, मतलब होता है wheel of the ultimate brave, मतलब ऐसा चक्र जो कि अल्टीमेट ब्रेव लो, लोगों को दिया, दिया जाता है या उनका होता है। अब बात करते हैं इसकी वर्ल्ड में अदर इक्विवेलेंट की, तो ये इक्विवेलेंट होता है मेडल ऑफ ऑनर, जो कि अमेरिका के सैनिकों को दिया जाता है सुप्रीम सेक्रीफाइस के लिए या फिर सबसे अच्छे प्रदर्शन के लिए, एंड विक्टोरिया क्रॉस जो कि यूके का है। अच्छा, तो बात करते हैं किसने डिसाइड किया, डिज़ाइन किया था। तो ये डिज़ाइन किया था जो, सॉरी यहाँ पे एम आर एस मिसेस होना चाहिए, मिसेस, मिसेस सावित्रीबाई कानोलकर। तो इनके बारे में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊं मैं आपको, जो सावित्रीबाई कानोलकर जी हैं ये एक स्वीडिश इंडियन थी। इन्होंने इंडियन आर्मी के एक मेजर जनरल जी से शादी की थी, इसलिए उन्होंने अपना नाम भी चेंज कर दिया था। अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं इनके ऊपर एक सेपरेट वीडियो ले आऊँगा, वो आप लोगों को कमेंट लिखना होगा। इनकी बायोग्राफी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इन्होंने परमवीर चक्र, महावीर चक्र और भी कई सारे सम्मान बनाए हैं। आगे चलते हैं। तो परमवीर चक्र के बारे में अब एग्जाम्स में क्या आता है और हमें क्या पता होना चाहिए उसके बारे में बात करते हैं। तो अभी तक 21 लोगों को परमवीर चक्र दिया जा चुका है, उसमें से 14 लोगों को पोस्टह्यूमसली या मतलब मृत्यु के बाद, मतलब युद्ध में उन्होंने अपने प्राण गंवाए उसके बाद सुप्रीम सेक्रीफाइस थी। अच्छा, आपको एक बात और बताता हूँ कि जो हम लोग बोलते हैं मार्टर या फिर शहीद, तो फौज की नज़रों में ये लैंग्वेज सही नहीं होती है, क्योंकि शहीद एक उर्दू वर्ड है और मार्टर भी एक इंग्लिश वर्ड है, जिनका मतलब होता है कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि धर्म के लिए जान देता है, जबकि हमारी फौज में धर्म से रिलेटेड कुछ भी नहीं होता, तो उसके लिए सुप्रीम सेक्रीफाइस का यूज़ करना अच्छा रहेगा। सो ये प्लस पॉइंट है। अच्छा, कि इन पर्सन का मतलब 14 लोगों को पोस्टह्यूमसली और 7 लोगों को दिया गया था जो कि तब जीवित थे, मतलब जिन्होंने खुद ही रिसीव किया, और इन सात में से 3 पर्सन अभी भी जीवित हैं। उनके बारे में आगे देखो तो 20 आर्मी पर्सन को दिया जा चुका है। नेवी में अभी तक किसी ने ऐसा प्रदर्शन नहीं किया परमवीर चक्र जैसे मिला हो, और एयरफोर्स में केवल एक लोग को मिला है जो कि है निर्मल जीत सिंह सेखों, ये 1971 वॉर में, में हुआ था। आगे डिस्कस करेंगे। So let's move forward. So अब किस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, तो देखो 21 लोगों को मिला है, इन सब के बारे में बाद में जानेंगे, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़। तो सबसे पहले अवार्डी कौन थे? तो सबसे पहले अवार्डी थे मेजर सोमनाथ शर्मा जी। इनको पोस्टह्यूमसली मिला था, तीन नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को इनको दिया गया था, चौबीस साल की उम्र में। ये फोर कुमाऊं रेजिमेंट से थे। इनके बारे में अगर मैं आपको एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट बताऊं तो ये बहुत ही ज़्यादा वीर तो थे ही, उसके बाद जो जिन्होंने परमवीर चक्र डिज़ाइन किया था मिसेस सावित्रीबाई खानोलकर, उनकी बेटी के ये ब्रदर इन लॉ थे, समझ रहे हैं, उनका बेटी के देवर या आ, वो बड़े, इनकी बेटी के पति के बड़े भाई थे, वो भी कुछ कुछ रिलेशन ऐसा था। तो मतलब ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसके लिए। उसके बाद बात करते हैं।